नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं एक बहुत ही खास मेडिसिन के बारे में जिसके मेंटल और फिजिकल symptoms बहुत सारे लोगों में बड़ी आसानी से देखने को मिलते हैं, लेकिन वास्तव में ये जो symptoms होते हैं ये बहुत स्पेसिफिक सिम्टम होते हैं और ये जो सिम्टम है ये खास तौर से यंग एज के लोगों में, यानी कि 15-20 वर्ष की उम्र से लेके और 40-45 वर्ष की उम्र तक की जो अवस्था होती है, इन लोगों में ये symptoms ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। इस मेडिसिन का नाम है दोस्तों अर्जेंटम नाइट्रिकम। अर्जेंटम नाइट्रिकम का जो पेशेंट होता है वो सबसे ज्यादा ऐसा व्यक्ति है जो कि यंग एज में ही बूढ़ा लगने लगता है। ऐसा लगने लगता है कि जैसे उसके गाल बिल्कुल पिचक जाते हैं, आंखें बिल्कुल अंदर धंस जाती हैं, चेहरे में कोई तेज नहीं रहता है। एक, एक सामान्य व्यक्ति जो कि एक 30-35 वर्ष का एक युवा जो होता है वो 50-60 वर्ष के आदमी के जैसा दिखाई देने लगता है। तो ये इसका एक बहुत खास सिम्टम होता है। इसके दूसरा खास सिम्टम है कि इसके शरीर का जो निचला हिस्सा है, यानी कि कमर से लेके जो नीचे के हिस्से, पैर, थाइस, हिप्स, ये जो है ये बहुत दुबले होने लगते हैं, बहुत पतले हो जाते हैं। शरीर ऊपर से फिर भी ठीक है, अच्छा दिखेगा, लेकिन नीचे का हिस्सा जो है वो पतला हो जाएगा। पैरों, थाइज की यानी कि जांघों की यदि बात करें तो बड़ी पतली पतली जांघें रहेंगी, हिप्स का डेवलपमेंट सही नहीं होगा। इसका जो पेशेंट है अर्जेंटम नाइट्रिकम का, वो किसी भी ऊंचाई वाली चीज से नीचे की ओर नहीं देख सकता, उसको देखने में बड़ा डर लगता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, ब्रिज पे खड़ा है, पुल पे खड़ा है, नीचे से नदी बह रही है, तो पुल को देख के उसके मन में, नीचे पुल पे खड़े होके नीचे पानी को देखने से उसके मन में सुसाइडल टेंडेंसी डेवलप होने लगती है। वो ये सोचता है यदि मैं यहां से गिर गया तो मेरा क्या होगा, यदि मैं यहां से गिर गया तो मैं क्या करूंगा, यदि मैं यहां से गिर के देखूंगा तो मरूंगा कि नहीं मरूंगा। इस तरह के विचार उसके मन में आने लगते हैं। मीठा खाना इस पेशेंट को बहुत ज्यादा पसंद होता है। इसके अलावा इसका एक और लक्षण होता है जो बहुत सारे लोगों में देखने में मिलता है, वो होता है एंटीसिपेटरी फियर। एंटीसिपेटरी फियर का मतलब होता है कि जब हमें कोई काम करना है, उसकी एक निश्चित समय सीमा हमें दी गई है, तब उस समय सीमा में हमें काम करने के पहले ही घबराहट होने लगती है। मान लीजिए किसी की 10 बजे कहीं पे कोई मीटिंग है, 10 बजे के पहले रात भर उसको नींद ही नहीं लगेगी कि ये मुझे अगले दिन सुबह 10 बजे मीटिंग में जाना है, मैं क्या करूंगा, कैसे करूंगा, सपने आते रहेंगे। अच्छा, सपने भी कैसे आएंगे कि उसकी ट्रेन छूट गई है, एग्जाम देने गया था, एग्जाम में अपना पेपर दे नहीं पाया क्योंकि पेन साथ में लेके नहीं गया था। इस तरह के एंटीसिपेटरी ड्रीम्स उसको आएंगे। और 10 बजे उसकी मीटिंग है, तब तक जब तक कि उसकी मीटिंग में वो पहुंच नहीं जाएगा तब तक उसको इसी तरह की घबराहट होती रहेगी, पसीने छूटते रहेंगे। इसके साथ साथ ही मान लीजिए कि उसी व्यक्ति को उस मीटिंग में जाना है और उसी समय कोई अर्जेंट फोन कॉल उसका आ जाता है और एकदम से उसे शौक लगता है देख के कि ये किसका फोन आ गया। तो उस शौक की अवस्था में उसे फ्रेश होने के लिए जाना पड़ता है, टॉयलेट के लिए जाना पड़ता है, लेटरिन करने जाना पड़ता है। इसके साथ ही इसका एक और सिम्टम है, वो ये है कि मान लीजिए कि किसी व्यक्ति को किसी मीटिंग में जाना है, तो मीटिंग में जाने के पहले चूंकि उसको एंटीसिपेशन बहुत ज्यादा है, अंदर उसके मन में घबराहट बहुत ज्यादा है, उस कारण भी उसको टॉयलेट करने जाना पड़ सकता है, लेटरिन करने जाना पड़, पड़ सकता है। इसके साथ साथ क्योंकि इसको एंटीसिपेशन बहुत ज्यादा रहता है, मन में घबराहट बहुत रहती है, और उस घबराहट का जो कारण है वो है इसकी मानसिक और शारीरिक कमजोरी। अब ये मानसिक और शारीरिक कमजोरी किसी भी कारण से आ सकती है। यंग एज में इस तरह की मानसिक और शारीरिक कमजोरी आने का मुख्य रीजन जो है वो है एडल्ट्री, यानी कि अश्लील चीजों में फंस जाना, ये सबसे ज्यादा मुख्य कारण होता है। इसके साथ साथ में जो लोग शारीरिक रूप से दुबले पतले हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था, चूंकि इनके शरीर का निचला हिस्सा जो है वो थोड़ा सामान्य से थोड़ा दुबला होता है, तो उतना ज़्यादा वो लोग काम नहीं कर पाते हैं और बहुत जल्दी थक जाते हैं। तो मानसिक और शारीरिक थकान को दूर करने के लिए भी अर्जेंटम नाइट्रिकम का यूज किया जाता है। तो ये जो सारे symptoms होते हैं दोस्तों, ये अर्जेंटम नाइट्रिकम के symptoms होते हैं। यदि हम इसके डोज की बात करते हैं तो इसका डोज जो है हमें थर्टी पोटेंसी से स्टार्ट करना चाहिए। ये अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पोटेंसी में ही है मेरे पास, थर्टी पोटेंसी में इसको स्टार्ट करना चाहिए। इसकी दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर को, दो बूंद शाम को पहले आठ दिन तक दें। उसके बाद अगले पंद्रह दिन तक केवल सुबह शाम दें और उसके बाद अगले एक महीने तक दिन में केवल एक बार दो बूंद इसकी देना है। उससे पेशेंट के सिम्टम धीरे धीरे ठीक होंगे। अब कई बार ऐसा होता है कि ये पोटेंसीज बहुत सारे पेशेंट्स को सूट नहीं भी करेंगी। उस अवस्था में होम्योपैथिक फिजिशियन से मिलकर अपने symptoms के अनुसार यदि आप पोटेंसी लेंगे इसी मेडिसिन की तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये आपको दवा किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाएगी। आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।